हेलो फ्रेंड्स ऑनलाइन प्रिप्रेशन में आप सभी का बहुत दो श्रागत है और आज का जो वीडियो है वो कोड आपका 502 का है और जो कुश्चन्स है यह अधियम से सब्बंदित है रिलेटेट है और फर्स्ट वीडियो इसका जेस्ट आज ही दो पार में अपलोड कर च का है तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से कोश्चन्स है और सभी का अच्छा सपोर्ट मिल रहा है सयोग मिल रहा है तो अच्छा लग रहा है और मैंने जस्ट कहा था कि इस पेपर है तो मैं आपको इसमें टाइम थोड़ा सा देती हूं कि आप एंसर जो है वो सलेक्ट क पहला कोश्चन लेती हूं कि अधिगम का जीवन में क्या योगदान है तो देखे इसका जो फर्स्ट आफ़सन है वो है जीवन के लक्ष को अधिगम के द्वारा प्राप्त किया जाता है बी है अधिगम के कमजोर होने का अर्थ है जीवन में लक्ष हासिल करने से वनचित जाना और सी है अधिगम से केवल बिभिन विश्यों की समस्याओं का ही हल करना नहीं सीखते बलकि जीवन की समस्याओं का भी हल सीख लेते हैं और जो डी आफसन है उपयुक्ति सभी कोश्चन आपका पूछ रहा है अधिगम का जीवन में क्या योगदान है तो देखिए अध मतलब आपको पता है तो आप बहुत आराम से इसका एंसर सर्च कर लेंगे अधिगम यानि सीखना होता है जब हम कोई भी चीज सीखते हैं तो जीवन के लक्ष को हम प्राप्त कर लेते हैं तो ए जो है ये भी राइट एंसर है अधिगम के कमजोर होने करते हैं जीवन में ल यहां पर आपका राइट फिक्त सभी है लग्ष को प्राप्ट करना और अधिगम कमज़ोर है तो हम लक्ष को प्राप्त नहीं कर पाएंगे धियो मुछ चीज़े सीख नहीं पाएंगे और हम उस लक्ष को कैसे प्राप्त कर पाएंगे जिसे हम करना चाहे रहे हैं और अधिगम से केवल बिविन विस्यों की समस्याओं का हल करना नहीं होता बलकि सीखते भी हैं यही अधिगम कहलाता है तो इसका जो राइट एंसर होगा वो होगा D निश्क पुशन देख लेते हैं आगमन बिदि ठीक है ना अच्छाथ्र के लिए होती आगमन बिदि जो होती है घ्टना की योड़ की जाती है जिखार्ति पूप से शिखने का उस्में अनुम्जासन की स्थित क्या होती है सिक्षार्थी केंडित अधिगम जो होता है सीखने का उसमें अनुसासन के स्थित क्या होती है तो option देख लिए ए साजा सक्री भागिदारी और बी लादा गया सी स्वन यंत्रित और डी उप्युक्त तीनों तो इसमें जो अनुसासन के स्थित होती है उसका राइट एंसर हो जाएगा आपका ए साजा सक्री भागिदारी इसमें होती है ठीक है पर्यावन अध्यान को कक्षा एक वा कक्षा दो में किस पार्ट पुस्तक के साथ समेकित कर दिया गया है अब आपको इसका एंसर देना ही important questions आपके लिए हो सकता है तो जो पर्यावन अध्यान आपका environment है उसको बताना है कि जो कक्षा एको कक्षा दो में किस पार्ट पुस्तक के साथ समेकित कर दिया गया है तो इसका जो राइट एंसर क्या होगा ए भासा के साथ बी गडित के साथ सी ए भी दोनों के साथ या डी समाजिक विज्ञान के साथ जो है इन दो भासाओं के साथ यानि A और B यानि भासा और गणित के साथ में ही मिला दिया गया है ठीक है Next question देख लेते हैं Next question देख लेते हैं कि समानते हैं सुविधा वंचित बच्चे किसे माना जाता है यानि सुविधा वंचित बच्चे किसे माना जाता है किसे के अंतरगत आते हैं सुधा वंचीत बच्चे आपको बताना है अंसर आपके सामने है A जो है अंसूचीज जाती B जो है अंसूचीज जन जाती C जो है अलप संख्यक समों के D उप्यूगत तीनों में तो देखें इसका जो अंसर होगा आपने सेलेट कर लिया होगा इसमें अंसूचीज जाती अंसूचीज जन जाती और अलप संख्यक समों के तीनों लोग के बच्चे आते हैं मेंस इसका जो राइट एंसर होगा D हो जाएगा उप्यूगत तीनों बहु भासी सिक्षन यानि एक भासा सीखने तथा ज्यानात्मक विकास का कायकरम है जो क्या प्रश्न करता है आपको ये बताना है कि जो बहु भासी सिक्षन होता है वो भासा सीखने तथा ज्यानात्मक विकास का कायकरम है इसका क्या काम है ये क्या एक प्रश्न इससे बनता है वो क्या करता है यह आपको बताना है इसमें क्यों क्या प्रश्ण करता है तो पहला A है प्रथम भासा में मजबूत बुनियाद B है एक या अधिक अत्रिक्त भासाओं को सफलतवा पूरक बांधना और C है बिविन विशेयों के प्रभावी अधिया में हेतु दोनों भासाओं सभी भासाओं के उप्योग में योगता या फिड्डी है उप्योगत सभी इसका जो राइट एंसर होगा वो होगा उप्योगत सभी है संकल्प नात्मक आकलन का आयोजन और पचारी की ढंग से कैसे किया जाता है संकल्प नात्मक जो आकलन होता है उसका आयोजन कैसे किया जाता है आपको यह बताना है कुछ करके बिनिवंद करके एक टेस्ट या पर्योजना के द्वारा या फिद्डी उपयोगत एसमें आपका हुई होता है और पर्योजना भी होता है त्लिया प्रयोजना भी होती है तो प्रेज़ना की बारे में क्या सत्ते है अब आपको बताना है और यह important questions हो सकता है तो देखिए प्रेर्णा के बारे में क्या सकते है ए आप्षन है प्रेर्णा एक आंतरिक बल है बी आंतरिक प्रेर्णा से रूचिवा आनन्स होता है उत्पन्न होते हैं और डी जो स्वारी सी जो है बाहे प्रेर्णा एक प्रकार स से लालज पुरस्काय दंठ आसर उत्पन्न होता है और डी जो है उप्युक्त सभी तो देखिए जो इसका राइट एंसर होगा तो आपने एंसर सलेक्ट कर लिया होगा देखिए जो है प्रेर्णा एक आंतरिक बल है बिल्कुन और बी भी जही है क्योंकि आंतरिक आपका अध्यापक केंद्रित पर इसका देंसर होती है उसका उधारान है बैंकिंग सिक्षा, next question ले लेते हैं और next question है कि निमन में कौन सी सिक्षन बधी प्राथमी के निमन कक्षाओं के लिए उप्यूक्त है, यानि जो नीचे option दिये हुए इसमें से आपको बताना है कि आसी कौन सी विधी है जो प्रात्मिक शिक्षा के लिए निर्म नकक्षाएं जो होती है उनके लिए सही होती है आफ्सन है निग्मन बिधी और बी है आग्मन बिधी, सी है आखेल खूद बिधी और डी है उप्योक्त तीनों तो इसका जो राइट अंसर होगा आपने सेलेक्ट कर लिया होगा प्रात्मिक शिक्षा के जो निर्म नकक्षाएं होती है प्रात्मिक शिक्षा में उनके लिए कौन सी विधी ज्यादा अच्छी होगी तो इसका जो राइट एंसर होगा वो होगा निगमन विधी नेट्ट विकास आत्मक पाठ्करम किस प्रकार की अधिगं की विसेश्टा है वो किस प्रकार की अधिगं की विसेश्टा है आपको बताना है तो देखें जो विकास आत्मक पार्ट क्रम होता है वो आपका जो है शिक्षार्थी के अधिकार कानून 2009 के अनुसार याने शिक्षा का जो अधिकार अधिकार अधियम 2009 था उसके अनुसार कक्षा एक से पांच के अधिकार अधियम 2009 था उसमें प्राइमरी लेवल के जो टीचर थे उन लोगों के लिए याने कक्षा एक से पांच तक के लिए जो सेक्षडिक्स आपका सत्र चलता है उसमें आठ सो अनुदेश नात्मत अवदी रखी गई थी टीचर के लिए और कक्षा छे से आठ तक के लिए कितनी अवद ही रखी गई निर्धारित की गई है यह आपको बताना है और मुझे आइटिंग से लग रहा है किसका मैंने वीडियो एक बनाया था उसमें एक कोश्चन था और मैंने आपको बताया तो फर्स्ट आपका एक हजार और जो बी अधियां आठ दो है और फिर को खेल के अटने था हज़ा को है और उने 6D एद्याद को अफृण का यह एक मेंके शल्ट करी लिया होगा यह भी थे किन शिद्धानतों पर आधारित है तो इसका जो option है वो होगा D यानि उप्योगती सभी यानि खोज अधिगम विधी जो है वह सकृता का सिध्धानत तरक पूर्चिंतन का सिध्धानत और ग्यात से अध्यात की और जाने के सिध्धानत इन तीनों सिध्धानतों प बीदिए को निगा हो आपको इया और इसे के एक प्रकार का कि अठाव। में आपको बता चुके हैं तो देखिए एक प्रकार का रचनात्मा काकलन बिल्कुन सही है यानि जो जिसे हम एफेक वगएरे कहते हैं यह काई परिक्षा इसी को तो बोलती है तो रचनात्मा काकलन के अंतरगती आता है और यह आपके जो पार्ट होजना बनाते हैं लेसन प् यानि उप्युक्त सभी ठीक है ना तो इकाई परिक्षण के बारे में अगर पूछते हैं कि काई परिक्षण क्या है तो आप आराम से लिख सकते हैं कि यह प्रकार का रचनात्मा काकलन है और जिससे विद्यार्टियों को कटनाई पहचानने में में मदद होती है और बेकर कितने तरह के विचार दिये तो जो उनकी प्याजे का संग्यानात्मक विकास का जो सिध्धानत है उसकी अंतरगत ही आता है और हर बार हम आपको हर वीडियो में ही कहते कि आपके लिए बेरी इंपॉर्टेंट है तो देखिए इसमें जो पूछा कि अहम केंदित जो विचा किस अवस्था में आता है तो आप एंसर जो है किस कर चुके होंगे चलिए मैं इसका राइट एंसर बता देती उसका राइट एंसर यह होगा दो से साथ वर्ष यानि दो से साथ वर्ष के बीच में अहम केंदित विचार जो है वो बच्चों के मन में आता है ठीक है ना किस भाग में किसी बालक को सारीरिक डेंड या मांसिक उत्पिरण नहीं किया जाएगा कि चर्चा की गई आपको भाग बताना है यहाँ पे तो यह भी यार दखिएगा किसी बालक को सारीरिक डेंड या मांसिक उत्पिरण नहीं किया जाएगा तो देखिए इसकी चर्चा की गई है आपके सामने है ए भाग सत्रा बी भाग ठारा सी भाग उन्नीच और दी भाग बीस एंसर आपने किसके लिया होगा इसका राइट एंसर जो होगा वो होगा आपक सत्रा में सिक्षक अधकार अधनियम 2009 में किसी भी बालक को सारीरिक डेंड या मांसिक रूप से शताया परशान या उत्पिरण नहीं किया जा सकता है तो फ्रेंज कैसा लगए वीडियो जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक तो करिए ही लेकिन शाहत में शेयर भी करिए और चलिए फिर नेस्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं फिर हाजिर होते हैं तक तक के लिए टेक केर बाय सुबरात्री